अब बनाने वाले हैं अंडे की सबजी जो कोई भी इंसान बना सकता है जो कभी कुकिंग ना किया वो भी बना सकता है एकदम इजी रेश्पी है तो सबसे पहले हम अंडे को उबाल लेते हैं अब हम इसमें डाल देंगे नमक नमक डालने से इसको छीलने में आसानी होती है और ये जो पुट के बह जाता है वो नहीं होता तो अब जब भी अंडे उबाले तो उसमें नमक जरूर डाले सो अंडा अच्छे से उबल चुका है अब हम इसको छील लेते हैं के लग्ताइब हो कि अच्छाएब है अगार बेट देखे नमक डालने की वज़ें ना पलता है जैसे यह फुटके बहा भी नहीं और यह असानी से छिल भी गया है एकदम अच्छे से अब हम इसकी सबजी बना के दिखाते हैं इसमें जो जो चीजें डलेगी उसके में कटिंग कर लिए ON WE difficultTV मेडियुषता है जमेर्च दो हरा मिर्च और एक इंचा द्रक जिसको कदूकस कर लिया और पांच्छे लशन की कलियया जिसको कदूकस कर लिया और यह से प ви depends videos जिसको कदूकस कर लिया है और यह से थानिया लिय और अंडे को बालते समय आपने देखा होगा कि आठ अंडे थे पर इसका सब्जी हमें सिर्फ चार अंडों की बनानी है बाकि के चार अंडे हमने अंडा पाव बनानी के लिए ही उबाला था उसकी भी रेसिपी जल्दी आएगी असान से बनने वाला नास्ता सारे अंडे एकदम बारिकी से कट हो चुके हैं जैसे सब्जी आप काटते हैं आलू अगेरा वैसे इसको भी एकदम काटना है अब सब्जी बनाते इसकी आप जो खाते हो आप वही ले सकते हो और अच्छे से गरम हो चुका है तो सबसे पहले इसमें डालेंगे प्याज और इसको ज्यादा नहीं पकाना है हलका का गोल्डन ब्राउन करना है अब हम इसमें डालेंगे लसन अद्रख और हरी मिर्च और चाथी साथ टमाटर भी अब इसमें तूरान थमें मसाले भी एड़ करने हैं इसके साथ सब्सक्राइब आप अदा टीजपून वन टीजपून घनिया पाउडर और अब डालेंगे गरम मसाला अब डालेंगे गरम मसाला अब तूराइब वन टीजपून अब इसमें डालेंगे वन टीजपून लाल मिर्च पाउडर आपको जितना तीखा आई चाहिए आप उससाब से मिर्ची डाल सकते हो और यह रेंच से तूरंत बनती है आप जैसे कोई जॉब कर रहा है उसको कुकिंग नहीं आती फर्स तू यह तूरंत बन बना सकते हैं जैसे आपको कहीं जल्दी जाना हो जटपट बन जाता है यह रेस्पी अब हम इसमें डालेंगे नमक नमक आप अपने स्वादरू सा डालें भलिտ पालें यही है नहीं जाता है यही है कर दक ऐनती है अही है चुफछी है झाल कुछ से क्तून तवस्टी Newton ब TaylorIfaniन को वैसे कोटी है जल्दी से अजहीं जल जाओ सीजिख। और मसालों को खुश्बू बहुत अच्छी आ रही है इसे थोड़ा भी पकाना है मसाला हमारा अच्छी से बोल रहा है हमारा मसाला अच्छी से पक शुका है तेल छोड़ दिया है अब हम इसमें डालेंगे अंडा घ्च्छी से पकाई बालेंगे अच्छी आ रहा है आप आराम से चलाएं इसको में तो अंडे का भरता बन जाएगा अब यह पक चुका है अब इसमें डाल देंगे धनिया ज्यादा पकानी की जरूरत नहीं के मारे मसाली भी पक चुके हैं अंडा तूबला है अब हम गैस को बंद कर देंगे हमारे अंडे की रेस्पी एकदम तयार है रेडी है और आप इसे टिपिन में भी ले जा सकते हो और आप जैसे कि कोई आपके साथ कोई नौन विज नहीं खाने वाला हो तो उसके साथ भी बैट के खा उसको क्या ही पता चल रहा है कि आप क्या लायो टिपिन में तो यह हमारी जी रेस्पी जटपट बनने वाली एकदम रेडी है अब इसकी प्लेटिंग करके दिखाते हैं अब इसकी बाचे के बाचे के अब बाचे की अब रहा है आप एक बार जरूर ट्राय करें तुरंत और जटपड बन जाता है और अगर आपको मेरी रेस पर पसंद है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अच्छे-चे कॉमेंट जरूर करना मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब त